हेलो दोस्तों, नमस्कार। मैं Dr Ashwani Bassan, veterinary surgeon, हर बार की तरह आज फिर आपके लिए एक नया और दिलचस्प केस लेके आया हूं। टीट ब्लॉकेड का केस है ये, जिसको teat stenosis, teat obstruction भी बोला जाता है। यानी कि इस गाय के दो थन पूरी तरह से बंद हैं। आपको मैं बता दूं कि इस गाय को लंपी स्किन डिजीज हुई थी। मैं बता रहा हूं कि इसके फोड़े अब पूरी तरह से बैठ चुके हैं। हमने टाइम रहते इसका इलाज किया और फार्मर ने बताया कि ये पूरी तरह से रिकवर हो गई थी, बट पिछले तीन दिनों से इसके दो थन पूरी तरह से बंद हैं, उनमें दूध बिल्कुल नहीं आ रहा। आप वीडियो में देख सकते हैं। इस तरह के केस फील्ड में काफ़ी कम देखने को मिलते हैं। तो जैसे कि मेरी कोशिश रहती है कि मैं आपके लिए कुछ नया लेके आऊं ताकि उसको देख के आप मोटिवेट और जागरूक हो जाएं। आप देखिए, दो थनों से दूध अच्छी तरह से आ रहा है, बट दो थन पूरी तरह से बंद हैं। थनों में दूध भरा है, बट एक कतरा भी दूध का बाहर नहीं आ रहा। बीस लीटर दूध देने वाली गाय अब दूध कम दे रही है। फार्मर परेशान है कि अब उसकी गाय ठीक नहीं होगी, उसके थन बंद रहेंगे। बट टाइम रहते हमने इसका इलाज किया और पूरी तरह से ये ठीक हो गई। आगे आप वीडियो में देखेंगे। मेरी रिक्वेस्ट है कि आप वीडियो को स्किप मत करो, पूरा देखो। अगर आप नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करो, वीडियो को लाइक और शेयर करो। दोस्तों, अक्सर फील्ड में एक थन बंद होने के केस मिलते हैं, पर ये दो थन एक ही गाय में बंद हैं। हमने कैसे ऑपरेशन किया आप आगे देखेंगे। इसमें टीट इंस्ट्रूमेंट हम यूज करते हैं और साथ में ग्यारह नंबर ब्लेड से हम क्रॉस कट लगाते हैं। उसको गोल घुमाते हुए उस थन की जो नाली है उसको ओपन करते हैं ताकि पूरी तरह से जो ब्लॉकेड है वो खुल सके और दूध अच्छी मात्रा में उस थन से बाहर आए। एक एक करके मैंने दोनों थनों को ऑपरेशन करके खोला और सबसे बड़ी बात है कि इसमें ब्लीडिंग नहीं होती। जीरो ब्लीडिंग, नो ब्लीडिंग के साथ ये ऑपरेशन होता है। इसमें एक्यूरेसी चाहिए होती है। हमने पहले भी ऐसे केस काफ़ी ठीक किए हैं और इस केस में भी हमने सफलता पाई। आप देखिए, दूध अच्छी क्वांटिटी में, अच्छे फ्लो में और अच्छी धार से बाहर आने लगा। दोनों थनों से दो दो तीन तीन लीटर हमने दूध निकाला। फार्मर हमारे काम से सेटिस्फाई हो गया। वो परेशान था पिछले तीन दिन से कि अब उसकी गाय का थन ठीक नहीं होगा, बट हमने अपना ऑपरेशन करके उसके गाय को ठीक कर दिया। यही हमारा उद्देश्य है, मोटिव है कि हम अपने जानवरों की सेवा कर सकें, टाइम रहते उनका इलाज करें और फार्मर को सेटिस्फाई करें ताकि उसकी जो गाय है वो पूरी तरह से ठीक हो जाए। आप देखिए कितनी अच्छी धार से दूध जो है वो बाहर आ रहा है।
और अब आप देख सकते हैं कि इस गाय को लंपी स्किन डिजीज हुई थी और अब फार्मर ने कंप्लेन की कि इसके दो थन जो हैं वो टोटली बंद हैं, उनमें से दूध नहीं आ रहा है। तो मैंने अभी इसका ऑपरेशन किया है और इन दोनों थनों के अंदर एक tissue था जो इसको ब्लॉक कर रहा था थनों को, वो मैंने ऑपरेशन करके उसको निकाला है बाहर। और अब आप देखिए कि ये है इसका एक थन, ये भी फ्रीली अब इसमें से दूध आ रहा है और इतनी ज्यादा दूध आ रहा है इसमें। और एक नीचे वाला थन था, ये इसमें से भी दूध अच्छी तरह अब आने लगा है। तो मैं अपने जो पशुपालक हैं और डेयरी फार्मर हैं उनको यही बताना चाहता हूं इस वीडियो के माध्यम से कि अगर आपके किसी भी जानवर में थनों की प्रॉब्लम है कि वो थन बंद हो जाते हैं उनके, तो आप अच्छे डॉक्टर की सलाह लीजिए अपने इलाके के और टाइम रहते उसका ऑपरेशन करवाइए या ट्रीटमेंट करवाइए ताकि वो जल्दी थन जो है वो खुल सके और वो गाय ठीक हो जाए। अगर आप देसी इलाज करते रहेंगे और अपने जो पैरावेटा उनको बुलाते रहेंगे तो आपके थन बंद हो जाएंगे और बाद में ज़्यादा प्रॉब्लम हो जाएगी। दूसरे जो टाइम होगा बच्चा देने का उसमें टोटली थन बंद हो जाएंगे। उसको प्रिवेंट करने के लिए आपने टाइम पे उसका इलाज करवाना है।
गाय की मालिक जो एक लेडी थी, ऑपरेशन के बाद दोनों थनों से उसने दूध निकालना स्टार्ट किया। आप देख सकते हैं फुल फ्लो में, अच्छी क्वांटिटी में और अच्छी धार से दूध उन दोनों थनों से बाहर आने लगा। हमारा जो केस है वो सक्सेसफुल हो गया। फार्मर हमारे काम से सेटिस्फाई हुआ। उसकी तीन दिनों की जो प्रॉब्लम थी वो दूर हो गई। ऐसे केसों में पोस्ट ऑपरेटिव केयर बड़ी ज़रूरी हो जाती है। आपने दोनों थनों को खाली करके सुबह शाम ये इंट्रामेमरी ट्यूब उन थनों में डालनी है तीन दिन तक। उसके बाद आपने इंजेक्शन लगाने हैं दर्द वाले और कोशिश करनी है कि एंटीबायोटिक सिंगल शॉट आप लगाएं आईवी रूट से, ताकि बाद में जानवर को किसी तरह की कोई प्रॉब्लम ना हो, उसके थन दोबारा से बंद ना हो। आप देखिए जुगुलर वेन को आइडेंटिफाई करके मैंने सिंगल प्रिक में आईवी रूट से एंटीबायोटिक लगाई है इसको। आपने भी ऐसा ही करना है कि बार बार जानवर को प्रिक नहीं करना है, उसकी वजह से जानवर को ज़्यादा प्रॉब्लम होती है। अगर आप मेरा दिया हुआ ट्रीटमेंट अच्छी तरह फॉलो करेंगे और टाइम रहते अपने जानवर का इलाज करवाएंगे, ऑपरेशन करवाएंगे, आपके जानवर पूरी तरह ठीक होंगे, उनके थन पूरी तरह से खुल जाएंगे। अगर आपने टाइम रहते इलाज नहीं करवाया तो आपके जानवर को मैस्टाइटिस हो जाएगी, यानी कि चंदरी हो जाएगी, उसके थन बंद हो जाएंगे और जो उसका अडर है वो भी सख्त हो जाएगा। तो इसको दूर करने के लिए आप टाइम रहते इलाज करवाइए। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी है इसको लाइक करो, शेयर करो, मेरे चैनल को सब्सक्राइब करो। शुक्रिया।